स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम सुनील दीक्षित जी से बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि ये hit theory क्या है, साथ ही साथ इसकी क्या उपयोगिता है, और अगर किसी जातक की कुंडली में नेगेटिव हिट है तो उसके लिए हम क्या रेमेडीज कर सकते हैं ताकि उसका प्रभाव कम हो जाए। साथ ही साथ अगर किसी जातक की कुंडली में नेगेटिव हिट है तो उसके लिए क्या रेमेडीज करके उसके प्रभाव को कम कर सकते हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। नमस्कार सर, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
नमस्कार कल्पना जी।
जी सर, आज के इस वीडियो में हम बेसिकली hit theory, हम काफी ये टर्म सुन रहे हैं hit theory, तो उसके बारे में चर्चा करेंगे।
हाँ जी। अच्छा जी।
तो आप हमारे दर्शकों को बताइए कि बेसिकली ये hit theory है क्या।
देखिए, hit theory एक वेस्टर्न टर्मिनोलॉजी है।
जी।
ये एक तरह से दृष्टि संबंध ही है। जैसे कि हमारी पाराशरी एस्ट्रोलॉजी या जिसको हम ट्रेडिशनल एस्ट्रोलॉजी कहते हैं, हर ग्रह जिस जिस स्थान पर बैठता है वहां से सातवें स्थान को पूर्ण दृष्टि से देखता है। ये एक बड़ा सामान्य सा नियम है।
जी।
इसके अलावा मंगल को स्पेशल दृष्टि प्राप्त है, वो सेवेंथ हाउस के साथ साथ वो फोर्थ और एट्थ हाउस को भी फुल एस्पेक्ट से देखता है, दृष्टि डालता है वो उसके ऊपर।
जी। जी।
और इसके अलावा शनि, उसको भी दो स्पेशल एस्पेक्ट प्राप्त हैं अदर देन सेवेंथ। सेवेंथ तो सभी को प्राप्त है, तो वो तीसरे घर को और दसवें घर को पूर्ण दृष्टि से देखता है शनि।
जी।
तो उसकी दृष्टि हो गई तीन सात दस के घर को वो देख रहा है, वहां पर जो प्लानट बैठे हैं उनको भी देख रहा है और हाउसेस को भी देख रहा है। ओके। और जो जुपिटर है वो जिस स्थान पर भी बैठेगा वहां से बैठ के पांचवें घर को, सातवें घर को और नौवें घर को पूर्ण दृष्टि से देखेगा।
जी।
और पांच सात नौ घर में जो प्लानट बैठे हैं उनको भी देखेगा।
जी।
तो प्लानट अगर शुभ है नेचुरली, कुछ प्लानट नेचुरली मैलेफिक होते हैं, कुछ प्लानट नेचुरली बेनिफिक होते हैं, मतलब शुभ होते हैं।
जी।
और कुछ प्लानट्स ऐसे होते हैं कि उनको कुंडली में उनको जैसे दूसरे स्थान के स्वामी हो गए छह आठ बारह के, है ना।
जी।
और कुछ ऐसे होते हैं जैसे कि केंद्र या त्रिकोण के लॉर्डशिप के कारण वो शुभ हो जाते हैं। तो दोनों परिस्थितियां बनती हैं। तो उसके बेस पे पाराशरी के अंदर उसको हम कहते थे शुभ दृष्टि और अशुभ दृष्टि।
जी।
पर ये जो दृष्टियां पड़ती हैं ये असल में थोड़ी जेनेरिक हो जाती हैं।
अब हमने कह तो दिया कि एक प्लानट बैठ के सातवें घर को पूर्ण दृष्टि से देख रहा है। अब वो घर तो तीस डिग्री का होता है, थर्टी डिग्री का, ओके।
जी।
और प्लानट की जो ऑर्ब होती है जनरली आठ डिग्री से पंद्रह डिग्री के बीच तक होती है।
जी।
तो सातवें घर में कोई प्लानट शुरू में दो डिग्री पे बैठा है, एक अट्ठाईस डिग्री पे बैठा है ना, तो डिग्री वाइज इंटेंसिटी कम ज्यादा होती चली जाती है प्लानट की, ठीक है। ऐसा पाराशर जी ने भी बताया है कि डिग्री वाइज भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ओके। पर लोग बहुत जेनेरिक ले लेते हैं कि ये घर में जुपिटर बैठा सातवें को पूर्ण दृष्टि से देख गया।
जी।
इसी को अगर हम डीपली जाएं, ये चीज हमारे वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजर्स ने उठा, उठा के इसको एक और दृष्टि संबंध, उसको मतलब डिग्री जो प्लानिट के बीच का जो संबंध बन रहा है, इसके अंदर जो संबंध बनता है दो प्लानिट के बीच में कितना एंगुलर डिस्टेंस। देखिए प्लानिट जोडियक में लगातार घूमते रहते हैं, हमारा जो जोडियक है वो फिक्स है, नक्षत्राज फिक्स है, प्लानिट निरंतर उसमें गति करते रहते हैं।
जी।
तो जैसे कि मैं एग्जाम्पल लूं, एक प्लानिट मान लो मार्स है, वो सौ डिग्री पर है।
जी।
जोडियक में हम दो तरह से प्लानिट की स्थिति देख सकते हैं, एक तो वो किस राशि में कितना डिग्री चल गया, या फिर मैं कहूँ कि मेष राशि के जीरो डिग्री से वो कितनी दूर है, उसको कहते हैं उसकी एब्सोल्यूट डिग्री, मतलब तीन सौ साठ डिग्री में वो कहाँ पर है।
जी।
तो मान लो वो मेष के जीरो डिग्री से मार्स हंड्रेड डिग्री पर है, और उसके आगे सैटर्न मैं कहता हूँ वन सिक्सटी डिग्री पर है।
जी। जी।
तो पहला प्लानट हंड्रेड पे हो गया, दूसरा वन सिक्सटी डिग्री पे हो गया, दोनों के बीच में कितना डिफरेंस हो गया, साठ डिग्री का। कैन आई से कि जो जो सैटर्न है वो मार्स से साठ डिग्री आगे,
जी। जी सर।
कैन आई से मान लो मार्स सौ डिग्री पर ही है और दूसरा प्लानट एक सौ दस डिग्री पर है, तो दूसरा प्लानट उससे कितने डिग्री आगे हो गया, दस डिग्री।
जी सर।
तो ये दोनों प्लानट का एंगुलर डिस्टेंस है। तो जो दो प्लानट के बीच में एंगुलर डिस्टेंस बनता है, तो जो पीछे वाला प्लानट है वो आगे वाले प्लानट पे दृष्टि डालता है। जैसे आप कहीं जा रहे हो और आपसे आगे कोई जा रहा है, तो आपसे आगे चलने वाला तो आपको नहीं देख पाएगा ना, पर आप पीछे से उसको देख सकते हो।
जी। जी। जी।
तो जो पीछे वाला प्लानट है सौ डिग्री वाला, और जो प्लानट एक सौ दस डिग्री वाला है उसको पीछे से वो देख पाएगा, आस्पेक्ट डालेगा।
जी।
इसी को हम कह देते हैं कि वो पीछे से हिट हिट डाल रहा है, ये कह देते हैं।
तो दो प्लानिट के बीच में कुछ ना कुछ तो एंगुलर डिस्टेंस बनेगा ही।
जी।
एक डिग्री का भी हो सकता है, दो डिग्री का भी हो सकता है, तीन डिग्री का भी हो सकता है, तीन सौ साठ डिग्री तक कुछ ना कुछ तो आगे पीछे हो गए, हो ही गए ना वो।
जी। जी।
पर सारे ही एंगुलर डिस्टेंस इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। कुछ खास खास एंगुलर डिस्टेंस हैं, वो पर्टिकुलर डिग्रीज का जब डिस्टेंस होता है उसके बाद ही जो पीछे वाला प्लानट है वो आगे वाले प्लानट को हिट करता है या उसको इन्फ्लुएंस करता है।
जी।
तो दो तरह की हिट्स बन जाती हैं या दृष्टियां बन जाती हैं, जिसको हम डिवाइड कर सकते हैं मेजर हिट्स या मेजर दृष्टि या फिर माइनर दृष्टि।
जी।
तो माइनर दृष्टि को हम कह सकते हैं जैसे कि थर्टी डिग्री है, फोर्टी फाइव डिग्री है, वन फोर्टी फोर डिग्री है, एक सौ पैंतीस डिग्री है, है ना, एक सौ पचास डिग्री है। मतलब दो प्लानिट के बीच में ये डिग्रीज का जो अगर डिफरेंस हो गया तो मैं इसको कहूंगा ये माइनर एस्पेक्ट्स बन गए। You getting me?
जी। जी।
पर इस, इसके अलावा कुछ मेजर एस्पेक्ट होती हैं। दो प्लानिट के बीच में अगर ये वाला डिग्री का डिस्टेंस बनता है तो उसको हम कहेंगे ये मेजर एस्पेक्ट है।
जी।
वो है जीरो डिग्री, दूसरा है तीस डिग्री, दूसरा है साठ डिग्री और एक सौ बीस डिग्री। ओके, और एक ग्रुप हो गया नब्बे डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री।
जी।
तो ये पांच हमारी मेजर एस्पेक्ट है।
जी।
मतलब जब दो प्लानिट के बीच में zero degree, when they both the planets are zero degree apart और they are sixty degree apart और they are one twenty degree apart, ninety degree apart, one eighty degree apart, then they make a major, uh, you can say, a aspect, दृष्टि संबंध। ठीक है, इसको भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक ग्रुप होता है जिसको हम कहते हैं शुभ दृष्टि, फेवरेबल, बेनिफिक।
जी।
तो ये जो साठ डिग्री और एक सौ बीस डिग्री का जब दो प्लानिट के बीच में डिस्टेंस बनता है, इसको हम कहते हैं बेनिफिक या गुड एस्पेक्ट।
जी।
और जो दूसरा जो डिग्री का डिफरेंस बनता है नब्बे डिग्री का और एक सौ अस्सी डिग्री का, उसको हम कहते हैं ईविल एस्पेक्ट या अनफेवरेबल एस्पेक्ट।
जी। जी।
मतलब पीछे वाला प्लानिट आगे वाला प्लानिट अगर उससे नब्बे डिग्री आगे है या एक सौ अस्सी आगे है तो उसके ऊपर वो अशुभ प्रभाव डालता है।
जी।
तो ये दो तरह के हिट हो गए। एक तो हो गया हमारे गुड गुड एस्पेक्ट या गुड हिट, और दूसरे क्या हो गए अनफेवरेबल या फिर ईविल हिट।
जी।
ठीक है, तो ये तो हमारा क्लासिफिकेशन हो गया।
जी।
अब इन ये ये काम कैसे करते हैं, तो मैं इसके बारे में जो पांच मेजर एस्पेक्ट है इसके बारे में मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ।
जी। जी।
अच्छा, एक चीज और आगे बढ़ने से पहले दूसरी चीज मैं बताना चाहूंगा कि अभी हमने बात की कि दो प्लानिट के बीच में एंगुलर डिस्टेंस है, उसको हम हम लोगों ने कह दिया कि आस्पेक्ट है।
जी। जी।
दूसरा, जो हमारी हॉरोस्कोप होती है इसके अंदर आपको पता है बारह भाव होते हैं,
जी।
है ना। तो जो चलित चार्ट होता है, चलित चार्ट एक खास डिग्री से शुरू होता है, उसको भाव आरंभ कहते हैं।
जी।
तो पहला भाव, दूसरा भाव, तीसरा भाव से लेके जितने भी भाव है ना, वो किसी ना किसी खास डिग्री से शुरू होंगे।
जी।
ओके, तो प्लानेट टू प्लानेट भी दृष्टि डलती है और प्लानेट हाउस के ऊपर भी आस्पेक्ट डालता है।
जी।
जैसे कि मैं कहता हूं कि सेकंड हाउस है, सेकंड हाउस 140 डिग्री से शुरू हो रहा है, मैं ये कहता हूँ,
हम्म।
और प्लानेट एक प्लानेट 100 डिग्री पर है, तो दोनों प्लानेट और कस्प के बीच में 40 डिग्री का डिफरेंस हो गया, पर 40 डिग्री के एस्पेक्ट हम लेते नहीं है।
जी। जी। जी।
तो अगर सेकंड हाउस मान लो 190 डिग्री से, मान लो 180 डिग्री से शुरू हो रहा है
जी।
और मार्स 100 डिग्री पर है, तो मैं बोलूंगा कि मार्स सेकंड हाउस को कितने डिग्री से देख रहा है? अगर 100 है और आगे अगर वो सेकंड हाउस मान लो मैं कहता हूँ चलिए 190 से शुरू हो रहा है, तो नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री का डिफरेंस हो गया ना।
जी।
सेकंड हाउस 190 से शुरू हो रहा है, मार्स बैठा है 100 डिग्री पे, इसका मतलब सेकंड हाउस के भाव आरंभ में और मार्स की पोजीशन में 100 डिग्री का सॉरी 90 डिग्री का डिफरेंस है।
जी। जी।
और 90 डिग्री की डिफरेंस मैंने आपसे अभी बताया था कि एक ये मेजर ईविल एस्पेक्ट है,
जी।
तो मतलब वो उसको हिट कर रहा है नेगेटिवली सेकंड हाउस को, you can say that.
जी।
तो दो चीजें निकल कर आ गई कि प्लानेट प्लानेट को भी नेगेटिवली ईविल एस्पेक्ट दे सकता है और पॉजिटिव एस्पेक्ट दे सकता है, और बारह हाउसेस को भी नेगेटिव या पॉजिटिव एस्पेक्ट दे सकता है।
जी।
ये अपने को क्लियर हो गया?
जी।
हमारे दर्शक इस चीज को समझ पा रहे होंगे। मैं मैं भी आप ही को दर्शक मान के <laughs> ये चीजें समझा रहा हूँ, आप ही के माध्यम से ये चीजें उन लोगों तक पहुंच रही हैं।
जी। <laughs> जी सर।
तो जो पांच मेजर एस्पेक्ट हैं, क्योंकि आपका प्रश्न है कि hit theory क्या होती है, तो हिट थ्योरी के अंदर में ये पांच मेजर एस्पेक्ट ही ले रहा हूँ, ये पांचों हिट हैं।
जी।
तो सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट हिट है उसको हम कहते हैं कंजंक्शन।
जी।
जब दो प्लानट एक दूसरे के साथ एक ही डिग्री पर होते हैं, जैसे एक प्लानट मार्स भी 100 डिग्री पर है और सैटर्न भी 100 डिग्री पर है, दोनों के बीच में सौ जीरो डिग्री का डिफरेंस हो गया ना, तो तो ये दोनों प्लानट कंजंक्ट हो गए।
जी। जी। जी।
पर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एकदम सटीक जीरो डिग्री का ही डिफरेंस हो, प्लस माइनस आठ डिग्री का डिफरेंस हो सकता है।
जी।
तो अगर एक प्लानिट सौ डिग्री पर है और दूसरा प्लानिट एक सौ आठ डिग्री तक है या नाइन्टी टू डिग्री तक है, then also we can say both the planets are in conjunction. Is that clear?
Ji sir.
तो जब ये दो प्लानिट कंजंक्ट कंजंक्ट हो जाते हैं तो ये दोनों एक साथ कार्य करते हैं, इनकी जो एनर्जीज हैं वो आपस में मिंगल हो जाती हैं।
जी।
Both the planets work together, दोनों का फेट एक दूसरे से जुड़ जाता है। एनर्जी उनकी एक्सचेंज एक्सचेंज भी नहीं कहेंगे, एक दूसरे का प्रभाव देने लगती है, अपना भी कार्य करेंगे और साथ का भी करेंगे।
जी।
ये जो एस्पेक्ट है ये बेनिफिक भी है और ये मैलेफिक भी है, मतलब ये शुभ भी हो सकती है और खराब भी हो सकती है।
जी।
तो नेचुरल सिग्निफिकेशन के हिसाब से अगर मैं बात करूं, अगर चंद्रमा, शनि और मंगल ये तीनों किसी भी कॉम्बिनेशन में अगर ये कंजंक्शन बना रहे हैं तो ये शुभ नहीं होता।
जी। जी।
ऐसे व्यक्ति को है ना कुछ तरह का डिप्रेशन और इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जो आ सकती है, कुंडली भी देखनी पड़ती है।
जी।
ओके, लो फील करना या कुछ भी, सैटर्न और मार्स कंजंक्ट कर रहे हैं वो भी अच्छा प्रभाव नहीं देते हैं, है ना।
जी।
परंतु सूर्य, बृहस्पति और शुक्र इनका कंजंक्शन नेचुरल सिग्निफिकेशन के हिसाब से अच्छा माना जाता है।
जी।
ओके, और अगर हम उसको कुंडली के हिसाब से देखें तो कोई प्लानेट मान लो टेंथ हाउस को सिग्निफाई कर रहा है, तो टेंथ हाउस को सिग्निफाई करने का क्या मतलब हुआ?
जी।
टेंथ हाउस को सिग्निफाई का मतलब करने का है कि जब उस प्लानेट की दशा चलेगी तो उसके प्रोफेशन से संबंधित घटनाएं होंगी, उसका प्रमोशन हो सकता है, नौकरी लग सकती है। Okay,
ji.
something related to profession will happen. Okay, और उसके साथ एक प्लानेट कंजंक्ट हो गया दूसरा, वो प्लानेट मान लो आठवें घर को सिग्निफाई कर रहा है।
जी। जी।
कुंडली में जो आठवां घर होता है वो होता है ऑब्स्टेकल का, वो होता है मिजरी, जीवन में जितनी भी पीड़ा होती है ना, मिजरी होती है, अपमान होता है, इंसल्ट होती है, वो सब आठवें घर से आता है।
जी।
तो अब टेंथ और एट्थ हाउस आपस में क्या हो गए, कंजंक्ट हो गए। जब टेंथ हाउस की दशा चलेगी तो आठवें हाउस भी एक्टिवेट हो जाएगा। तो ऐसे जातक को अपने प्रोफेशन में बहुत ज्यादा maybe he will have to face insult, okay, he will have to face you you can say obstacles, Problems आएंगी, घड़ी घड़ी उसको बाधाएं आएंगी कोई भी चीज स्टार्ट करने में, प्रमोशन करने में।
ji.
तो ये ये हो गया। और अगर इसी के साथ ग्यारहवें घर का प्लानट कंजंक्ट हो जाए तो उसकी लाइफ इजी हो जाएगी। तो ये तो कंजंक्शन, ये भी एक हिट का ही पार्ट है।
जी।
दूसरी हिट क्या होती है, पहले मैं शुभ हिट की बात करता हूँ। अगर दो प्लानट के बीच में साठ डिग्री का डिफरेंस है, ठीक है, तो क्या होगा? अगर दो प्लानट के बीच में साठ डिग्री का डिफरेंस है तो वो फेवरे फेवरेबल होता है ठीक है ना।
जी।
तो कोई भी प्लानट हो, एक प्लानट अगर आगे वाले प्लानट को साठ डिग्री की हिट दे रहा है तो जब जो प्लानट फॉरवर्ड है, जो हिट खा रहा है, उसकी दशा चलेगी, तो जो प्लानट उसको फेवरेबल हिट दे रहा है उसके वो कार्य बड़े आराम से बनेंगे, उसको वो हेल्प हेल्पिंग हैंड देगा
जी।
तो 60 डिग्री की जो हिट होती है इसको हम लोग क्या है, इसको हम सेक्सटाइल एस्पेक्ट कहते हैं You can say you can say it hit कि पीछे वाला प्लानट आगे वाले प्लानट को 60 डिग्री से हिट कर रहा है एंड 60 डिग्री का hit is a benefic hit.
जी। जी। जी।
तो ये हिट जो है एक शुभ हिट है, पर ये 120 डिग्री की जो ट्राइन वाली एस्पेक्ट है उससे थोड़ी कम कम शुभ है। अगर एक प्लानट के ऊपर, मतलब दो प्लानट के बीच में 120 डिग्री का डिफरेंस है तो जो बैकवर्ड प्लानट जो उसको बेनिफिशियल 120 डिग्री की हिट मार रहा है वो प्लानट ऐसे अवसर पैदा करेगा, ऐसी अपॉर्चुनिटीज पैदा करेगा कि वो जो भी कार्य करना चाहेगा उस प्लानट की दशा में उसके उसको अवसर और अपॉर्चुनिटीज अपने आप प्राप्त हो जाएंगी।
जी, जी, जी।
ऐसे सर्कमस्टेंसेस बन जाएंगे कि उसका काम बड़े आराम से हो जाएगा। जैसे उसको प्रमोशन लेना है तो 120 डिग्री की जब हिट पड़ती है तो आगे वाले प्लानट की सारी चीजें अपॉर्चुनिटी मिलेगी, उसका काम बड़ी सरलता से हो जाएगा अब हम बात करेंगे जो ईविल एस्पेक्ट है, 90 डिग्री की जो एस्पेक्ट बनती है, जो 90 डिग्री की एस्पेक्ट है, देखिए इसमें भी जरूरी नहीं है कि बिल्कुल फिक्स 90 डिग्री का ही डिफरेंस हो, एक प्लानट 100 पे है तो अगला 190 पे शार्प हो, वो भी 8 डिग्री प्लस माइनस आगे पीछे हो सकता है।
जी। जी।
ये जो एस्पेक्ट बनती है ये ईविल है, इसके अंदर फ्रिक्शन पैदा होते हैं और स्ट्रेस पैदा होते हैं। इसके अंदर जो पीछे वाला प्लानट है, आगे वाला प्लानट मान लो प्रोफेशन से संबंधित है तो उसको अपना कार्य को करने के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा, उसको बहुत स्ट्रेसफुल कंडीशन से गुजरना पड़ेगा अगर उसका काम होएगा भी तो बहुत डिफिकल्टीज के साथ होगा।
जी, जी।
ठीक है, और ये ही एस्पेक्ट अगर 180 डिग्री की बन रही है, ये तो ये बहुत खराब है।
जी।
मान लो पीछे वाला, मान लो मंगल है और आगे वाले प्लानिट शनि को एक सौ अस्सी डिग्री की हिट दे रहा है, तो शनि के कार्यकाल में उसका कोई भी कार्य जो भी वो सोच रहा है सफलता को प्राप्त नहीं हो पाएगा।
जी।
उसको क्या करना पड़ेगा, अपना रास्ता ही बदलना पड़ेगा, या तो उसको वो situation as it is accept करनी पड़ेगी कि भाई जो ये है तो ऐसा ही है, या वो बहुत हाथ पैर मारेगा भी तो उसका कार्य हो नहीं पाता है।
जी। जी। जी।
Either he will have to change his ways, जो भी वो प्राप्त करना चाह रहा है, अदरवाइज उसको जो उस कार्य में वो कार्यरत है उसमें उसको सफलता मिलने के च-, में बहुत ज्यादा डिफिकल्टी, 180 डिग्री में तो वो चांसेस खत्म ही हो जाती है।
जी। जी।
ठीक है, तो ये हमने पांच एस्पेक्ट, मेजर एस्पेक्ट पढ़ी हैं कि वो क्या क्या मेजर एस्पेक्ट हैं और कितने कितने डिग्री पे वो एस्पेक्ट बनती है। इसको हिट, हिट बोलो या एस्पेक्ट बोलो, ये सब इंटरचेंजेबल है।
जी।
ओके, तो ये इसके साथ ही मैं आपका जो पहला प्रश्न है उसको मैं कम शब्दों में जितना अपने दर्शकों को समझाना चाहता था वो मैं बता चुका हूँ।
जी सर, आपने हमें बहुत अच्छे तरीके से hit theory के बारे में बताया। अब मैं आपसे दूसरा प्रश्न ये पूछना चाहूंगी कि hit theory, अ, थ्योरी की मदद से हम क्या, मतलब कुछ क्या, क्या कुछ बताया जा सकता है, लाइक इसका क्या उपयोगिता है?
देखिए, hit theory या एंगुलर एस्पेक्ट का जो उपयोग है या एप्लीकेशन है वो जीवन के हर क्षेत्र में,
जी। जी।
कुंडली के अंदर 12 हाउसेज हैं, ये 12 हाउस लाइफ में होने वाली सारी ही घटनाओं के बारे में बताते हैं।
जी।
एजुकेशन कैसी होगी, प्रोफेशन कैसा रहेगा, मैरिटल लाइफ कैसी रहेगी, संतान के बारे में, विदेश जाना, बीमारी, लिटिगेशन, सब कुछ आ जाता है उसमें।
जी। जी।
ओके, तो ये जो hit theory है हर चीज पे प्रभाव डालेगी, प्रोफेशन पे भी प्र-, प्रभाव डालेगी, शादी पे भी प्रभाव डालेगी, संतान पे भी, मेडिसिन पे भी।
जी। जी। जी।
तो, तो जीवन के हर क्षेत्र में हो गया। इसके अभी मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा तो क्लियर हो जाएगा आपको कि कैसे प्रभाव डाल रही है।
जी।
तो ये तो एस्ट्रोलॉजी वाला फील्ड हो गया।
जी।
दूसरा, ये वास्तु में भी इसका बहुत महत्व है।
जी।
वास्तु के अंदर जो घर के अंदर जो सामान रखे हुए हैं, जो मैंने आपको बताया था ना, प्लानेट टू हाउस भी हिट पड़ती है, प्लानेट टू प्लानेट हिट पड़ी, एक हिट पड़ती है प्लानेट टू हाउस।
जी। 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 हम्म।
उस हाउस के अंदर जो राशि है, उस राशि की डायरेक्शन के हिसाब से जो सामान रखा है, तो घर का वास्तु भी पे इसका इफेक्ट आता है।
जी। जी।
उसकी हम अगर सही से पहचान कर लें तो वो भी अब मैं कोशिश करूंगा आपको बताने की। तो मतलब वास्तु पे भी घर में कौन सी चीज कहाँ रखी जानी है, कौन से सामान रखने से व्यक्ति के जीवन में नेगेटिविटी आ रही है या उसके किसी जीवन में कोई खास चीज नहीं हो पा रही है, वो भी वहां पे वहां पे भी hit theory काम करती है।
जी। जी। जी।
और आपने आपको पता होगा कि स्टॉक्स एंड कमोडिटी की जो प्राइसेस हैं, फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी में भी इसका बहुत बड़ा रोल है hit theory का।
जी। जी।
कौन से कौन से स्टॉक्स के, कौन से इंडिसेस के, कौन सी कमोडिटीज के रेट बढ़ने वाले हैं, घटने वाले हैं, वो भी hit theory के द्वारा हम बहुत एग्जैक्टली पता लगा सकते हैं।
जी।
तो इसका बहुत ज्यादा एप्लीकेशन है, एस्ट्रोलॉजी में भी हो गया, वास्तु में भी हो गया और फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी में भी हो गया।
जी। जी।
अब थोड़ा सा मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा तो आपको एकदम से क्लियर हो जाएगा।
जी।
देखिए, किसी की कुंडली है, अभी मैं अभी मैं डायरेक्ट बात कर रहा हूँ कि किसी की नॉर्मल कुंडली है, कोई भी लगन हो उसका, कुछ भी हो,
जी। जी।
हर प्लानेट के कुछ नेचुरल सिग्निफिकेशन होते हैं
हम्म।
और प्लानेट को कुंडली में रोल भी मिला होता है। जैसे कि एक प्लानेट को किसी की कुंडली में शादी का रोल मिला हो सकता है, है ना, और उसी प्लानेट को दूसरे व्यक्ति की कुंडली में एजुकेशन का रोल मिला होता है।
जी।
तो तो कुंडली टू कुंडली प्लानेट के रोल हो गए।
जी।
इसके अलावा कुछ प्लानेट के नेचुरल सिग्निफिकेशन है। तो जैसे मार्स है, मार्स जो प्लानेट है ये एग्रेशन देता है, करेज देता है, करेज है ना, और ये एसर्टिवनेस देता है, इम्पल्सिवनेस देता है।
जी। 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 जी।
मार्स वाले गो गेट गो गेटर होते हैं, है ना, कुछ कर कुछ कर गुजरने वाले।
जी। हम्म। जी।
इनको अभी बोलोगे अभी करके तुरंत करके लाएंगे चीज को। और ये अगर बेनिफिक है मंगल आपकी कुंडली में, तो ये आपको आर्मी का ऑफिसर बनाएगा, है ना।
जी।
अगर इनकी एनर्जी सही चैनलाइज हो गई तो ये जिंदगी में बहुत कुछ कर जाएंगे, क्योंकि मार्स तो बहुत एनर्जेटिक है, करेज है, एसर्टिवनेस है, तथ्यों के साथ बात करते हैं, इनकी बात को कोई काट नहीं सकता।
जी। जी। जी।
और जब इनकी एनर्जी आपने पॉजिटिव कर दी तो, तो आर्मी के में बहुत ऊपर तक जा सकते हैं।
जी।
पर यही मंगल अगर मैलेफिक हो गया तो ये ये क्या है, फिर सारी एनर्जी आपकी गलत दिशा में चलेगी।
जी।
यही फिर आपको, फिर ये आपको आतंकवादी भी बना देगा, गली का गुंडा बना देगा, गली में झगड़ते फिरोगे, बाहर निकलोगे किसी से झगड़ लिए, घर में भाई बहन से भी झगड़ लेंगे, भाई बहन से, अपने स्पाउस से, किसी से भी झगड़ लेंगे।
जी। जी।
गुस्सा, एंगर इतना होता है क्योंकि वो वो सही डायरेक्शन में नहीं जा रहा, क्योंकि मैलेफिक हो गया वो, ठीक है।
जी। जी।
और जब पॉजिटिव होता है तो एसर्टिवनेस, जब वो बात रखते हैं तो उनकी बात को कोई काट नहीं जाता, क्योंकि वो वे फुल सपोर्ट के साथ बात करते हैं, तथ्य के साथ बात करते हैं, उनकी बात को काटना आसान नहीं है।
जी।
पर वो मैलेफिक है तो फिर भी उनको लगेगा कि मेरी बात कोई काटे नहीं, फिर वो क्या करेगा, जबरदस्ती इम्पोज करेंगे अपने को। तो मंगल के दो रूप हो गए।
जी।
दूसरा प्लानेट है एक सैटर्न, इसका नेचुरल सिग्निफिकेशन है कर्म, कर्मा, कर्म का प्लानेट सैटर्न है।
हम्म। जी।
तो मैं एक जनरल बात करता हूँ, किसी की कुंडली में सैटर्न के ऊपर 90 डिग्री की हिट पड़ गई
जी।
आपको याद होगा 90 डिग्री की हिट मैंने क्या बोला था, ईविल एस्पेक्ट है।
जी।
तो 90 की एस्पेक्ट पड़ गई, या मैं कहता हूँ 180 की पड़ गई तो और भी ज्यादा ईविल हो गई। तो ये क्या करेगा, कर्म वाले प्लानेट पे किसकी दृष्टि पड़ गई, मार्स की, वो भी नकारात्मक। ये अपना दुश्मन खुद बन जाएगा प्रोफेशन में, जो भी ये कर्म करेगा वहां पे अपने बॉस से लड़ाई कर लेगा, गुस्से में बैठा रहेगा, जबरदस्ती उनकी बात काटेगा, अपनी बात जबरदस्ती रखेगा, अपने कुलीग से झगड़ा करता रहेगा।
जी। जी।
तो उसको अपने कैरियर के अंदर बहुत प्रॉब्लम होंगी अपने ही अपने ही नेगेटिव एग्रेशन के कारण।
जी।
ठीक है। और यही मार्स अगर सैटर्न को 120 डिग्री के एस्पेक्ट दे दे, which is a trine aspect and which is the most beneficial aspect, तो कर्मा के प्लानेट को मार्स ने मोस्ट पॉजिटिव एस्पेक्ट दे दी। तो यही मार्स अपनी बात को अपने बॉसेस, अपने सीनियर के बाद बहुत एसर्टिव तरीके से रखेगा, बहुत स्ट्रांगली रख, मनवाना नहीं पड़ेगा उसको।
जी।
वो अपनी बात ऐसे रखेगा प्रस्तुत कि अपने आप ही लोग उससे इम्प्रेसिव होंगे, इम्प्रेस होंगे।
जी।
ओके। और गो गेटर होगा, तुरंत चीजों को करेगा, फुल ऑफ जील होगा, है ना। कुछ लोग होते हैं ना लीड लेने वाले, तो कोई भी कार्य है बढ़ बढ़ के करेगा, तो ऐसे लोग बहुत ज्यादा प्रोग्रेस कर जाएंगे। तो ये सब हिट का ही चमत्कार है, ठीक है ना। एक नेगेटिव हो गई, एक पॉजिटिव हो गई। दूसरा एग्जाम्पल मान लो एक पर देता हूँ to make the thing clear, तो छोटे छोटे एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे सैटर्न किसी की कुंडली में दूसरे घर में बैठा है, तो हम कह सकते हैं कि वो दूसरे घर का कार्येश है या सिग्निफिकेटर है, and second house signifies wealth.
जी।
Okay
जी।
और वेल्थ के ऊपर जुपिटर की पॉजिटिव एस्पेक्ट आ गई 120 की या 60 की, तो ऐसा व्यक्ति को वेल्थ बनाने में बहुत हेल्प मिलेगी।
जी।
He will accumulate money, he will earn good amount of money, because एक तो सैटर्न जो है सेकंड हाउस में बैठा है, वेल्थ का सिग्निफिकेटर है, On top of it, it is getting a benefic aspect from the Jupiter.
जी।
Jupiter wealth का एक नेचुरल सिग्निफिकेटर है।
जी।
ओके, और उसी सैटर्न पे अगर वीनस की नेगेटिव एस्पेक्ट आ गई 90 डिग्री की या 180 डिग्री की, तो क्या हुआ, वीनस उसको धन के अंदर नकारात्मकता ले आएगा।
जी। जी।
वो पैसा कमाने में प्रॉब्लम भी आ सकती है, या पैसा कमाएगा तो उसका जो पैसा he will spend on luxuries, है ना, अपने प्लेजर में, वुमेन में, इस तरह की चीजों के अंदर उसका सारा उसका पैसा खर्च हो जाएगा, उड़ा देगा पैसे, ठीक है।
जी। जी। जी।
तो ये सब आस्पेक्ट के द्वारा ही होता है। और इसी को मैंने आपको एग्जाम्पल लिया था फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी का, है ना, स्टॉक्स, कमोडिटी।
जी। जी। जी।
अब जैसे मार्स है, Mars is a significator of gold.
Ji.
Gold के ऊपर अगर मान लो मैं कहता हूँ सैटर्न की 180 डिग्री की हिट पड़ रही है,
जी।
तो during that period, the period when the Mars is getting a negative aspect of Saturn, उस टाइम पे गोल्ड के रेट नीचे आ जाएंगे। ओके, और उसी पे अगर बेनिफिक एस्पेक्ट पड़ रही है तो रेट हाई हो जाएंगे। जैसे चंद्रमा है, चंद्रमा क्रूड क्रूड ऑयल का कारक है।
जी। जी।
चंद्रमा के ऊपर तो क्रूड ऑयल या ऑयल से संबंधित जो कंपनीज है, मैं नाम नहीं लूंगा, कंपनियों के नाम नहीं लूंगा, सब जानते हो, पेट्रोल की कंपनी, रिफाइनरी, कौन कौन सी कंपनी है।
हम्म। जी।
तो कुछ प्लानेट है जैसे मून है, सैटर्न भी है। अब मून के ऊपर मान लो एक आस्पेक्ट आ गई नेगेटिव 180 की, तो उस टाइम पे आपको रिफाइनरी जो भी पेट्रोल के दाम है, क्रूड ऑयल के दाम गिर जाएंगे, और कंजंक्शन हो गया तो रेट बढ़ जाएंगे।
जी। जी। जी।
तो अभी अगर कोई बड़ा प्रोग्राम हुआ तो मैं आपको उसको हिस्टोरिकल एविडेंस से दिखा सकता हूँ, कैसे कैसे ये हिट पड़ी और कैसे कैसे रेट हमारे फ्लक्चुएट हुए गुड और बैड एस्पेक्ट के हिसाब से।
जी। जी।
तो ये इतने सारे इसके एप्लीकेशन है। वास्तु का भी एग्जाम्पल दे सकता हूँ, पर हमारा सेशन बहुत लंबा हो जाएगा। बट आई थिंक जो मैं एग्जाम्पल दिए इसने आपको चीज़ों को कुछ क्लैरिफाई किया होगा।
जी सर। जी, हमारा जो आखिरी प्रश्न होगा आपसे वो यही होगा कि मान लीजिए अगर किसी जातक की कुंडली में नेगेटिव हिट है तो उसे क्या उपाय करने चाहिए ताकि जो उसका प्रभाव है नेगेटिव हिट का वो थोड़ा कम हो जाए।
हाँ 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 हाँ, ये बहुत ही अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा है। और सबसे ज्यादा उपयोगी एस्ट्रो इसको जो आप कहते हैं हिट्स का ये ही है।
जी।
कई बार एस्ट्रोलॉजर देखता है कि इसकी तो बहुत अच्छी दशा भुक्ति अंतरा चल रही है, इसका दसवां घर इस टाइम एक्टिवेटेड है, दूसरा घर एक्टिवेटेड है, इसको तो जॉब में बहुत अच्छा करना चाहिए, धन कमाना चाहिए, और धन कमाता हुआ कुछ आ नहीं रहा, दिखता नहीं है।
जी। जी। जी।
दशाएं चल रही है कि दूसरा घर दसवां घर एक्टिव है, परंतु धन नहीं आ रहा ना प्रमोशन हो रहा।
जी।
तो ये hit theory जो काम करती है एज ए थर्ड फोर्स काम करती है, बिहाइंड द सीन जिसको आप समझिए, आपको दिख नहीं रहा है, आपको पता नहीं लग रहा, आप तो कह रहे हो यार ये दशा चल रही है, ये भुक्ति चल रही है, और ये प्लानेट तो इसकी कुंडली में राजयोग कारक है, केंद्र स्थान का केंद्र स्थान का स्वामी है या उच्च का होकर बैठा है या त्रिकोण का स्वामी है, इसकी दशा भी चल रही है, रिजल्ट क्यों नहीं आ रहे?
जी। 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 जी।
यहाँ पे hit theory का बहुत चमत्कारिक रिजल्ट होता है।
जी।
अगर उस दशा भुक्ति अंतरा डॉट पे नेगेटिव हिट पड़ रही है, ईविल हिट पड़ रही है, वो उसको कार्य नहीं करने देगा।
जी। जी।
ओके, वो रिजल्ट देने को बैठा है, यूनिवर्स ने लगा दिया उस प्लानिट को काम करने के लिए कि इसको इसके इस प्रारब्ध में, इस पीरियड में रिजल्ट देने पर वो जो थर्ड फोर्स है वो कार्य नहीं करने देने।
जी।
तो इसकी रेमेडीज हैं, रेमेडीज मैं यहाँ पे बोलूंगा नहीं क्योंकि रेमेडीज बोलने के लिए बहुत कुछ देखना पड़ता है। अगर मैं एक रेमेडी बताऊंगा कोई गलत यूज कर ले तो उनके गलत तरीके हो जाते हैं।
जी।
तो हम क्या करते हैं, बस मैं आपको एक हिंट दे सकता हूँ कि जैसे planet to planet negative hit पड़ रही है, मैंने आपको दो तरह की हिट बताई थी, Planet to planet hits and planet to cusp hit या हाउस हिट।
जी। yes.
तो प्लानेट टू प्लानेट अगर नेगेटिव हिट्स पड़ रही हैं तो there are ways we can make the negative hits, we can change it to convert it into a positive hit.
Ji.
Okay, तो देर आर वेज. तो उसके अंदर बॉडी के अंदर ही हम कुछ चीजें बताते हैं कि आप बॉडी को उस पार्ट में इस तरह की चीज धारण करो या पहनो। ओके वो भी एक तरीका होता है।
जी।
और अगर प्लानेट टू कस्प वाली हिट पड़ती है तो कई बार हम लोगों को घर का वास्तु ठीक कराना पड़ता है।
जी।
ठीक है, पर ये इसकी जो रेमेडी है, रेमेडी करते हुए बहुत सारी चीजें हमको देखनी पड़ती है, तो एकदम से केस टू केस रेमेडी होती है कि किस प्लानेट पे कौन सी हिट पड़ रही है और वो प्लानेट उसकी लाइफ में क्या मिजरी दे रहा है, क्या प्रॉब्लम दे रहा है। तो जो मिजरी प्रॉब्लम दे रहा है उसी का तो सॉल्यूशन करोगे ना।
जी जी।
तो उस खास मिजरी या उसके खास प्रॉब्लम को दूर करने के लिए कौन सा प्लानेट क्या नेगेटिव मार रहा है, कौन से हाउस से मार रहा है, तो कैसे उसकी पोजीशनिंग करनी है, कौन से बॉडी पार्ट में कौन सा ऑर्नामेंट या कौन सी एक्सेसरी या कौन से कलर, कौन सी कौन सी चीजें वो खाए पिए, कौन से कलर वो पहने, बहुत सारी चीजें होती हैं, उनको हम बता सकते हैं। या घर के अंदर कौन सी चीजें किधर उसको शिफ्ट करनी है, कौन से रिलेशन उसके घर के हैं, जैसे हो सकता है कि उसकी मदर को एडवाइस करें कि इस कमरे से उस कमरे में ले जाओ, मून की नेगेटिव, तो बहुत सारी चीजें हैं and that is a big big topic. But fortunately अगर नेगेटिव हिट पड़ रही है तो हम उसको रेमेडी करके जातक को इमीडिएट रिलीफ दे सकते हैं। ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है।
जी।
जी सर, धन्यवाद सर आपका।
हाँ जी।
आपने काफी अच्छे तरीके से और काफी सरल उसमें हमारे दर्शकों को समझाया है कि hit theory क्या है, साथ ही साथ hit theory की मदद से क्या कुछ बताया जा सकता है, और उसके बाद अगर किसी की कुंडली में नेगेटिव हिट है तो क्या रेमेडीज, भले ही आपने रेमेडीज इसलिए नहीं बताई ताकि कोई यूज कर ले फिर उसका गलत रिजल्ट आ जाए, और बिना विशेषज्ञ के अपना मतलब कुंडली दिखाए हुए हमें कोई भी रेमेडीज नहीं करनी चाहिए।
यस
जी सर, तो मैं इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ।
यस यस यस।
जी।
कल कल्पना जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद है, और आपकी चैनल हमें अपनी बात रखने का मौका देता है और आपके जो भी दर्शक हैं उनसे बात करने का और अपनी बात उन तक पहुंचाने का मौका देता है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी सर, धन्यवाद सर। मैं आपसे फिर से मिलूंगी सर नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो के साथ।
Thank you very much.
Thank you sir. ये थी हमारी आज की चर्चा सुनील दीक्षित जी के साथ। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें जिसमें आपको 50 से भी ज़्यादा कोर्सेज अवेलेबल है। इसी के साथ डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, उसे ज्वाइन करें जिसमें आपको लेटेस्ट ऑफर्स और अपडेट्स मिलेंगे। धन्यवाद।